हाय फ्रेंड्स, आपका हमारा YouTube channel CISF ASI LDCE MENTORS पर स्वागत है। इस वीडियो में फ्रेंड्स हम लोग जो है CISF act का पहला और दूसरा जो है एक्ट देखने वाले हैं और आप यहाँ पे पाएंगे कि आपका जो 2020 का एग्ज़ाम है कई क्वेश्चन जो है यहाँ से पूछे गए हैं। इस वजह से पूरा डीपली इनका स्टडी करना जो है आपका बहुत ज़रूरी है। तो इस क्रम में मैं बता दूं, हर शनिवार को आपका CISF act and rule का एक वीडियो जीके सेक्शन में दिया जाएगा। सोमवार से शुक्रवार तक आपका जीके कवर कराया जाएगा, शनिवार को CISF act and rule और रविवार को करंट अफेयर आपको दिया जाएगा, प्रोवाइड किया जाएगा। तो कल जो है रविवार को आपका करंट अफेयर का टेस्ट के रूप में भी होगा। तो एप्लीकेशन पे आप हमारा कोर्स में टेस्ट ज़रूर दें। आप देख सकते हैं कम से कम 17 से 18 नंबर जो है आपका जीके सेक्शन में सिर्फ करंट अफेयर और CISF act and rule से पूछा जा रहा है। तो ये आपका एग्जाम का इम्पोर्टेंट पॉइंट है, क्योंकि हर एक नंबर जो है इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। सिर्फ मैथ और इंग्लिश का मार्क ही नहीं इम्पॉर्टेंट है, मैथ और इंग्लिश का भी कंटेंट आपको भरपूर प्रोवाइड किया जाएगा। और साथ में हम लोग जो है आपको जीके और रीजनिंग को थोड़ा मैं पंद्रह बीस दिन बाद अभी स्टार्ट करूंगा। चारों सब्जेक्ट एक साथ नहीं हो पाएगा। मैं रीजनिंग को बीस पंद्रह बीस दिन थोड़ा टाइम दे के एक महीना बाद थोड़ा मैथ कवर हो जाएगा, उसके बाद रीजनिंग को स्टार्ट करूंगा। केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल अधिनियम 1968, यानी कि आपका कौन सा है, CISF act 1968। इसमें जो है कुल 22 धाराएं हैं। कौन कितनी धाराएं हैं? 22 धाराएं हैं। सबसे पहला धारा है, इसमें आपका CISF का जो है नाम के बारे में दिया है। क्या CISF का नाम, इसका संक्षिप्त नाम क्या है, इसका प्रारंभ क्या है और इसका विस्तार क्या है। दूसरे में परिभाषा दिया हुआ है। तो आज हम इन्हीं दो धाराओं के बारे में विस्तृत रूप से देखने वाले हैं और आपको मैं बताऊंगा कि कहां-कहां से क्वेश्चन पूछा गया था। तो देखिए, सबसे पहले इस अधिनियम को राष्ट्रपति का अनुमति कब मिलता है? 2 दिसंबर 1968 को। तो एक चीज आप नोट कर लेंगे, ठीक है, कि राष्ट्रपति का अनुमति कब मिला? 2 दिसंबर 1968 को इसको जो है प्राप्त हुआ। फिर एक्ट वन, अब हम लोग एक्ट वन पे आ गए हैं। इसमें क्या दिया है? संक्षिप्त नाम, यानी कि आपका शॉर्ट टाइटल, विस्तार, एक्सटेंट एंड प्रारंभ, कमेंसमेंट। यह अधिनियम केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल अधिनियम 1968 कहलाएगा। यानी कि ये जो एक्ट है क्या कहलाएगा? CISF act 1968 कहा जाएगा या कहलाएगा।
इसका विस्तार जो है कहाँ पे होगा? संपूर्ण भारत पे, यानी जम्मू, हर एक राज्य, पूरा देश का हर एक पार्ट में। यह मतलब समझ लीजिए कि हमारे देश का, भारत का कोई भी ऐसा पार्ट नहीं होगा जहां पे ये नियम लागू ना हो। ये नियम CISF act जो होगा ऑल ओवर इंडिया लागू होगा। एक क्वेश्चन आपका पूछा गया था, यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया था कि यह जो है कब से लागू हुआ था, किस दिनांक से लागू हुआ था। तो यह दिनांक 10 मार्च उन्नीस सौ उनहत्तर से लागू हुआ था। दूसरा एक्ट, यहाँ पे जो है आपका पूरा परिभाषा है और परिभाषा से जो है कई क्वेश्चन पूछे गए थे, जैसे फोर्स कस्टडी दिया था, उसके बाद अवर अधिकारी क्या होता है, फिर अधीनस्थ अधिकारी में कौन-कौन आता है, तो कई क्वेश्चन आप देखेंगे यहाँ से पूछा गया है। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। सबसे पहले परिभाषा में हम स्टार्ट करते हैं ए। ए का अर्थ है, हिंदी में इसको क लिखा होगा, यानी एक्ट दो में भी ए उपधाराएं हैं। ए क्या है? ए तो आपका धारा है, हमारा क्या है? धारा, और ए क्या है? उपधारा है, उपधारा है। तो उपधारा हमारा क है क्या? महानिदेशक। महानिदेशक को क्या कहा जाता है? Director general. अच्छा, सबसे इसमें क्या दिया हुआ है कि डायरेक्टर जनरल को जो है कैसे नियुक्त किया जाता है। तो देखिए, महानिदेशक से अभिप्रेत है, यानी महानिदेशक का, डायरेक्टर जनरल का जो मीनिंग है वो क्या है? बल का महानिदेशक जिसे धारा चार के अंतर्गत नियुक्त किया गया हो। किस धारा के अंतर्गत? धारा चार के अंतर्गत नियुक्त किया गया हो। जितने भी पर्यवेक्षण अधिकारी होते हैं आप याद रखेंगे धारा चार के अंतर्गत ही नियुक्त किए जाते हैं। Director general means the director general of the force appointed under section four. क्या? अंडर सेक्शन फोर। यहाँ पे फोर नहीं है लेकिन आप याद रखेंगे अंडर सेक्शन फोर। फिर हमारा क्या है, अब वहां पे तो उपधारा क था, ये आपका क का क है, ठीक है, यानी ए का ए, बल का नामांकित सदस्य। बल का नामांकित सदस्य को क्या कहेंगे? Enrolled member of the force. क्या? Enrolled member of the force. इससे हमारा मीनिंग क्या है, इससे हमारा तात्पर्य क्या है? कोई भी अधीनस्थ अधिकारी, ये आपका 2020 एग्जाम में पूछा हुआ था कि बल का नामांकित सदस्य के से क्या तात्पर्य है, क्या बल का नामांकित सदस्य से क्या तात्पर्य है। इसी वजह से मैं इन सब चीज़ों पे इस बार बहुत ही अच्छे से हर एक पॉइंट पे जो है फोकस किया जाएगा।
बल का नामांकित सदस्य से अभिप्रेत है कि कोई भी अधीनस्थ अधिकारी, अधीनस्थ अधिकारी में अब कौन-कौन आते हैं, जो आपके इंस्पेक्टर हो गए, कौन इंस्पेक्टर हो गए, सब इंस्पेक्टर हो गए और असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर हो गए। ये किसमें आते हैं, अधीनस्थ अधिकारी में। अवर अधिकारी में कौन आ गया, हेड कांस्टेबल, लांस नायक फोर्स का, ये सब क्या हो गया, अवर अधिकारी में आ गए। यहाँ पे फिर क्या कर रहा है, अवर अधिकारी से निम्न पद का बल का कोई अन्य सदस्य, जैसे कांस्टेबल हो गए, फिर अनुगामी यानी कि फॉलोअर हो गए, ये, ये सब भी इसी में आएंगे, enrolled member of the force यानी बल के नामांकित सदस्य में। तो आप देख सकते हैं ये सब चीज़ें कितनी इंपॉर्टेंट हैं, ये आपके 2020 के एग्जाम में सभी पूछे गए चीज़ें हैं। बल, बल का मतलब यहाँ पे क्या है, अब देखिए इसको हम क्या लिखेंगे, हिंदी में लिखना चाहें तो क का ख, क्या क का ख, बल यानी कि फोर्स से क्या मीनिंग है, फोर्स से अभिप्रेत है केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल जो धारा 3 के अंतर्गत गठित किया गया है। किसके अंतर्गत गठित किया गया है, यानी इसका गठन जो है किस धारा के अंतर्गत हुआ है, धारा 3 में जो है आपका फोर्स का गठन के बारे में बताया गया है। फिर हमारा क का ग, बल की अभिरक्षा, ये भी आपसे पूछा गया था। ये हमारा 2020 में आया हुआ क्वेश्चन है कि फोर्स कस्टडी दे दिया था वहां पे, फोर्स कस्टडी, ठीक है। फोर्स कस्टडी का मीनिंग क्या है, बल की किसी सदस्य की इस अधिनियम के अंतर्गत नियमों के अनुसार गिरफ्तारी अथवा प्रतिरोध। आपका फोर्स कस्टडी दे दिया था और 4 ऑप्शन दे दिए थे, ठीक है। क्या दे दिया था, फोर्स कस्टडी दे दिया था और 4 ऑप्शन दे दिया था कि उसके सामान की तलाशी, और ए एक ऑप्शन था और भी 2 ऑप्शन थे। तो इसमें कौन सा हमारा सही था, ए वाला ऑप्शन सही था। फोर्स कस्टडी का मीनिंग क्या है कि बल के किसी सदस्य की इस अधिनियम के अंतर्गत नियमों के अनुसार गिरफ्तारी अथवा प्रतिरोध। अच्छा, प्रतिरोध क्या है, गिरफ्तारी तो सबको पता है कि किसी को अरेस्ट कर लिया गया। प्रतिरोध क्या होता है, एक होता है अवरोध। जैसे मान लीजिए अवरोध क्या होगा, जैसे ये आपका रास्ता है, अगर किसी व्यक्ति को आप यहाँ पर रोक दिए तो ये कहलाएगा अवरोध। अगर किसी व्यक्ति को आप इधर से भी रोक दिए, इधर से भी रोक दिए, यानी उसको कन्फाइंड कर दिए चारों ओर से, तो उसे कहा जाएगा प्रतिरोध। औद्योगिक।